Hello friends and welcome back to my channel. आप सभी के रिक्वेस्ट पे लेके आई हूँ एक vlog. तो I hope आपको आज का ये vlog पसंद आए। तो सुबह सुबह का टाइम है, हम सब रेडी है, सारा काम मैंने घर का कर लिया है और बच्चे भी रेडी हैं और घर को अभी लॉक कर लेते हैं। तो आज के इस vlog में मैं तो कुछ सीखने वाली हूँ और आप भी सीखिए मेरे साथ। तो चाहे आप आपकी प्राइवेट कार में जाएं या आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट में मास्क ज़रूर लगाएं। मास्क लगाना ज़रूरी है फ्रेंड्स, और सभी को लगाना भी चाहिए। यहाँ मैंने नेल पेंट ले ली है, एक कोट मेरी बाकी है नेल पेंट की, तो वो मैं रास्ते में ही लगा लूँगी। चलिए चलते हैं और कहाँ लेके जा रही हूँ ये तो आप आगे देख ही लेंगे। गेस कर सकते हैं कहाँ आए हैं। मैं आई हूँ फ्रेंड्स मेरे ससुराल, और यहाँ ये देखिए, ये जो सबसे पहला घर है ये हमारा है। रिटायरमेंट के बाद मम्मी पापा यहीं रहते हैं, तो मैं मम्मी पापा ही बोलती हूँ मेरे सास ससुर को। और ये देखिए हमारी कार, और ये जो फर्स्ट घर है ब्लू कलर का ये हमारा है। और ये देखिए ये यहाँ एंजॉय कर रहे हैं। चलिए आपको कुछ पौधे बता देती हूँ। तो यहाँ करेले लगे हुए हैं, ये देख सकते हैं। पापा बोल रहे हैं एक बार के उन्होंने ऑलरेडी तोड़ के खा लिए और तीन चार और लगे हैं जो अभी छोटे हैं। और कुछ फ्लावर्स भी यहाँ हैं फ्रेंड्स, ये देखिए मैरीगोल्ड के, और तुलसी जी भी है, बहुत सारी तुलसी जी है, ये देख सकते हैं आप। और यहाँ हिबिस्कस फ्लावर पिंक कलर के मुझे बहुत पसंद है ये। ये देखिए जो हम पूजा घर में यूज़ करते हैं, और काले जामुन का एक पेड़ है। और चलिए अब अंदर रसोई में हम चलते हैं। तो देख लेते हैं किचन में क्या क्या बन रहा है। काफ़ी कुछ बना है फ्रेंड्स, और मैंने आते ही गेहूं की रोटी बना ली थी और मम्मी बना रही है जवार की रोटी। इनका स्टाइल ही अलग है फ्रेंड्स रोटी बनाने का, मुझे ऐसा नहीं आता, मैंने आपको बताया था मुझे वैसे ही आता है। और यहाँ फ़िश फ्राई बनी है और ये प्रॉन्स करी भी बनाई है और दाल चावल भी बने हैं। तो ये देखिए मम्मी इस तरह से बनाती है नीचे ही, मुझे चकले के बिना मैं नहीं बना पाती हूँ, बट मम्मी इस तरह से नीचे ही बनाती है और इनकी एकदम परफेक्ट बनती है। ये देखिए इनसे ही मैंने सीखा है, एकदम स्टाइल से बनता है फ्रेंड्स जवार की रोटी। चलिए आज एक Diwali Special recipe सीखने वाले हैं हम मम्मी से। तो यहाँ आधा लीटर दूध को मैंने गर्म कर लिया है, अच्छा खासा गर्म है ये दूध। इसमें हम डालेंगे 250 ग्राम शुगर। तो साबुत शुगर डाला है, आप चाहे तो शुगर को पीस के भी ले सकते हैं तो जल्दी से घुल जाएगी, बट गर्म दूध किया है तो शुगर मेल्ट होने में तीन से चार मिनट लगेंगे। आप इस तरह से मिलाते जाएं। अब यहाँ टू टेबलस्पून सफ़ेद तिल को इस तरह से पानी में सोक करके रखा है। एटलीस्ट दो घंटे के लिए सोक करके रखें ताकि तिल एकदम अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए और फूल जाए। और यहाँ दूध में शुगर भी मेल्ट हो चुकी है, ये देख सकते हैं। परफेक्ट मेजरमेंट बता रही हूँ, एकदम परफेक्ट रेसिपी बनेगी। चलिए अब मम्मी बताएगी कैसे बनाना है।
આ એક કિલો મેંદો,
एक किलो ले लिया है मैदा,
એમાં મુઠ્ઠી પડતું મોણ, આશરે અઢીસો ગ્રામ.
उसमें हम डालेंगे देसी घी घर का बना हुआ। आपको उतना घी डालना है कि इसकी मुट्ठी बन जाए। तो अप्रॉक्सीमेटली 250 ग्राम हम डालेंगे देसी घी। देसी घी ही डालिएगा फ्रेंड्स।
પછી આ બે ટેબલ સ્પૂન પલાળેલા તલ,
और इसमें हम डाल देंगे ये जो भिगोए हुए तिल थे वो भिगो के डालेंगे तो ये बिल्कुल भी निकलेगी नहीं रेसिपी में से, तो ये टिप याद रखिएगा।
અઢીસો ગ્રામ ખાંડને દૂધમાં ઓગાળી લીધી.
अब सबसे पहले हम ये सूखी जो चीज़ें हमने डाली है उसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हम मोइन कर लेंगे अच्छी तरह से। ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा घी और डाल दूंगी तो 250 ग्राम घी एकदम परफेक्ट है। 250 ग्राम चीनी, 500 एम एल दूध। ये देखिए मुट्ठी बन रही है, इतना हमें चाहिए, टूटना नहीं चाहिए, मुट्ठी अच्छी तरह से बननी चाहिए। अब ये जो दूध हमने बनाया है, अ, शुगर डाल के, वो दूध से ही हम ये आटा को गूँथेंगे। तो यहाँ मम्मी ही कर रही है, बाद में मैं भी करने वाली हूँ। तो अभी मैं शूट कर रही हूँ इनकी रेसिपी, क्योंकि ये रेसिपी मैंने कभी भी नहीं बनाई थी। तो आज हम बनाने वाले हैं Diwali पे, आप भी बनाइए इसे, महीने तक आप आराम से स्टोर करके रख सकते हैं और चाय के साथ तो इसे खाने में मज़ा ही आ जाता है। तो ये देखिए ये पूरा दूध और शुगर एकदम परफेक्ट मेजरमेंट बताया है। तो आपको इस तरह से इसको बांध लेना है अच्छी तरह से, सेमी सॉफ्ट डो बनाना है। ये देखिए, और इसके बाद हम इसे थोड़ा सा कूटने वाले हैं फ्रेंड्स। तो इस तरह से हैवी एक ले लीजिए हमाम दस्ते में से और इस पे थोड़ा सा घी लगाते हुए आप इसको कूट लीजिए। ये प्रोसीजर करना ज़रूरी है क्योंकि इससे बहुत ही खस्ता और सॉफ्ट बनती है हमारी रेसिपी। तो हम बना रहे हैं फ्रेंड्स खड़खड़िया। तो मम्मी ने यहाँ कर लिया है, चलिए अब मैं भी थोड़ा कर लेती हूँ। इसे एटलीस्ट 5 से 7 मिनट आपको इस तरह से इसे कूट लेना है। ये देखिए इसे बहुत ही सॉफ्ट बनती है रेसिपी, खड़खड़िया बोलते हैं इसे फ्रेंड्स गुजराती में। तो इसे 5 से 7 मिनट के लिए मैं अच्छी तरह से इस तरह से आटे को कर लूँगी ताकि ये सॉफ्ट सा बन जाए। तो कोई भी हैवी चीज़ से आप इस तरह से कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स आटा एकदम सॉफ्ट लग चुका है, एकदम परफेक्ट लगा है, ये देख सकते हैं आप। अब इसे ढक के एटलीस्ट 15 मिनट के लिए हम छोड़ देंगे। 15 मिनट हो चुकी है फ्रेंड्स और चलिए अब इसको एक बार थोड़ा सा मसल लेती हूँ और इसकी छोटी-छोटी लोइयाँ बनानी है। तो एक्चुअली मैंने कभी नहीं बनाई है ये रेसिपी, तो ये देखिए मैंने एक छोटी सी लोई ले ली है, बट मम्मी <laughs> बोल रही है काफ़ी बड़ी है। तो छोटी सी लेनी है तो मैं यहाँ तोड़ लेती हूँ और छोटी सी बना लेती हूँ। ये देखिए इस तरह से। तो छोटी छोटी आप इस तरह से लोइयाँ बना लीजिए और चलिए इसे बेलना शुरू करते हैं। तो यहाँ सबसे पहले मम्मी बता रही है, तो ये जो पापड़ बनाने की डिश होती है इसे ढीच बोलते हैं गुजराती में। इसके ऊपर हम बना रहे हैं, वैसे आप नॉर्मल चकले पे भी बना सकते हैं। इस तरह से आपको ये देखिए गोल घुमाते हुए इसको खींचते जाना है, एकदम पतला ट्रांसपेरेंट पापड़ जैसा आपको ये बनाना है। ये देखिए उंगलियाँ दिख रही है पीछे। और यहाँ हम डाइनिंग टेबल पे मैंने एक चद्दर बिछा ली है, इसके ऊपर ही आपको ये रखते जाना है। और ये देखिए इस तरह से चकले से भी आप करेंगे, आगे मैं आपको बताऊंगी चकले पे भी आप आराम से कर सकते हैं। इस पे आपको घी या तेल लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अंदर हमने सफिशिएंट मोइन डाला है। तो ये देखिए इस तरह से हमें बनाना है। तो चलिए अब मैं भी बना लेती हूँ और आपको बता देती हूँ। ये देखिए चकले पे भी आप आराम से, इसको उठाना नहीं है, बस चकले को घुमाते हुए आपको करना है। ये देखिए, और पतली से पतली आप करिए। और तिल भिगोए थे इस वजह से तिल इसमें से निकलेंगे नहीं। तो इस तरह से हमें बना लेना है और सारे आपको इसको सुखाना है। इसको बना के आप इसको रख ले आराम से, तीन से चार या जितने आप सुखाएंगे ना उतने ही अच्छे बनेंगे। तो यहाँ मैं भी बना रही हूँ, मम्मी लोई बना रही है और ऋत्वी भी बना रही है, थोड़े इन्होंने भी बनाए। तो हमने सबने मिलके एक से डेढ़ घंटे में ये बन चुके हैं फ्रेंड्स। और ये देखिए काफ़ी ज़्यादा बने हैं एक किलो के। तो अब इसे हम सूखने देंगे। तो मम्मी बोल रही है हम इसे कल ही फ्राई करेंगे, तो आज इसको सूखने देंगे। तो ओवरनाइट आप सूखने देंगे तो भी ज़्यादा बेटर है। शाम को बना लीजिए आप और नेक्स्ट डे सुबह आप इसको फ्राई करें। जितना ये सूखेगा उतना अच्छा बनेगा, अदरवाइज़ ये पूरी की तरह फूल जाएगा। तो नेक्स्ट डे हो चुके हैं, मैं अपने घर आ चुकी हूँ। रात को आई थी और फिर मैंने इसको बिछा लिया था फिर से। और ये देखिए एकदम कड़क हो चुके हैं, देख सकते हैं आप। अगर आप गीले गीले में इसे फ्राई करेंगे तो ये पूरियाँ बन जाएंगी फ्रेंड्स, वो हमें नहीं चाहिए। हमें एक क्रिस्पी खड़खड़िया बनाने हैं, तो इस तरह से हमें इसे सुखाना ज़रूरी है। तो नेक्स्ट डे मैं यहाँ ग्यारह बारह बजे बना रही हूँ फ्रेंड्स, सारा काम करके। तो चलिए अब इसे फ्राई कर लेते हैं। तो इसको ऑयल या घी दोनों में फ्राई कर सकते हैं और एकदम कम गरम तेल में हमें इसे फ्राई करना है। लो फ्लेम पे ही अभी रखा है मैंने। ये देखिए ऊपर नहीं आ रहा है, आप समझ सकते हैं कितना लो टेम्परेचर है ऑयल का। तो इस तरह से आप फ्राई करें क्योंकि काफ़ी ज़्यादा पतले होते हैं। अगर हम थोड़ा सा भी गरम तेल अगर आ, में इसे फ्राई करते हैं तो ये लाल हो जाएंगे क्योंकि इसमें दूध हमने डाला है, तो वो हमें नहीं चाहिए। हमें परफेक्ट कलर के लिए हमें मीडियम टू लो फ्लेम पे ही इसे फ्राई करना है। इस तरह से आप फ्राई करते जाएं, फिर इसे उलटते पलटते हुए आप इसे फ्राई करें। ये आपको इनिशियली लगेंगे बहुत नरम है, कड़क नहीं हो रहे, बट ठंडे होने के बाद एकदम क्रिस्पी बन जाएंगे फ्रेंड्स। तो इस तरह से आप कर ले तो एक बैच फ्राई होने में तीन से चार मिनट लग जाएंगे। ये देखिए हल्के ब्राउन से हो गए, हल्के गुलाबी हो गए। इसी टाइम पे मैं इसे निकाल लूँगी क्योंकि ये अभी गर्म है तो ये और भी कुक होंगे। तो इस तरह से नेट की प्लेट पे आप निकाल दें ताकि एक्सेस ऑयल या घी जिसमें भी आप फ्राई कर रहे हैं वो निकल जाए।
और इसी तरह से आप सारे फ्राई कर लें। तो फ्रेंड्स देखिए परफेक्ट हमारी रेसिपी बनके रेडी है, खड़खड़िया रेडी है। Diwali में मैंने तो आज कुछ नया सीख लिया। क्या आपने इस vlog से कुछ नया सीखा? Perfect measurement tips and tricks के साथ आपको ये रेसिपी बताई है मम्मी ने, तो आप ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा, गलत होने का तो सवाल बनता ही नहीं है। तो ये देखिए इस तरह से ये दिखेगा और इसे आप महीनों तक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं। अब इसकी आवाज़ सुनिए। वाह वाह, मुंह में जाते ही घुल जाए ऐसी ये रेसिपी है फ्रेंड्स। एक बार तो ट्राई ज़रूर करिएगा। और अभी बनाया है, आप Diwali के लिए तो बना ही लोगे, आप बीच-बीच में भी बना के डेफिनेटली खाओगे। तो कैसा लगा आपको आज का मेरा ये vlog? क्या आगे आप ऐसे व्लॉग्स देखना चाहते हैं? ज़रूर मुझे कमेंट करिएगा। और कौन सी Diwali की रेसिपी देखना चाहते हैं उसके लिए भी कमेंट करिएगा। लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Till then take care, bye bye.